सिवान में अधिकारी बन गया बड़ा माफिया, गाड़ी रुकवा कर लूट लिया, मच गई बवाल। नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, A1NEWS में आपका स्वागत है। सिवान में खनन विभाग के अधिकारी बनकर बड़े माफियाओं ने ट्रक को रुकवा कर लूट लिया, गाली गलौज देकर धमका दिया। अब सारे ट्रक वालों में हड़कंप मच गया है और साथ ही इस पर भी सवाल खड़ा हो रहा है कि क्या सच में वो लुटेरे ही थे या फिर कोई अधिकारी ही था जो ट्रक को लूटा है। क्योंकि देखिए, ये बिहार है, यहाँ पर कुछ भी संभव हो सकता है। कभी थाने से शराब सहित स्कॉर्पियो को लूट ले रहे हैं तो कभी खनन विभाग के अधिकारी बनकर ट्रक को लूट ले रहे हैं। दरअसल ये पूरा मामला बता दें कि बिहार राज्य के सिवान जिले के महाराजगंज थाना क्षेत्र के बालू लदा ट्रक से खनन विभाग का पुलिस पदाधिकारी बनकर कुछ लोगों ने एक ट्रक से बालू उतरवा, उतरवा लेने का मामला प्रकाश में आया है। वहीं हालांकि इस मामले की सूचना मिलते ही अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी पुलस्त कुमार ने बड़ा एक्शन लिया है। त्वरित कार्रवाई करते हुए अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी मामले में प्राथमिकी दर्ज करने का भी आदेश दिया है। इस मामले में ट्रक चालक ने बताया कि रात्रि में खनन विभाग के आदमी बनकर गाड़ी को जगदीशपुर में रुकवाया गया। उसके बाद चालान का कागज मांगा गया और ये नहीं कहा गया कि चालान फेल है, तुमको फाइन देना पड़ेगा। जिसके बाद काफी हम लोगों ने विनती किया, लेकिन उन लोगों के द्वारा गाली गलौज करके ट्रक वालों से खाली करवा लिया गया। जब हमको इन लोगों की हरकत पहचान में आई तो हम लोग हमको पता चला कि ये लोग जगदीशपुर गांव के बलिराम सिंह के पुत्र पंकज कुमार सिंह और अभिषेक सिंह है। चालक ने बताया कि स्कॉर्पियो में तीन वर्दी पहने लोग थे और अन्य दो को नहीं पहचान पाए। कोई इंस्पेक्टर अपने आप को बता रहा था तो कोई थाना अध्यक्ष बता रहा था। हालांकि अब तो ट्रक चालक ने आरोपियों की पहचान भी कर ली है, फिर भी पुलिस उन लोगों को पकड़ने में इतना क्यों देरी कर रही है? ऐसा लग रहा है कि इस मामले को पूरी तरह से घुमाया जा रहा है। इस कारनामे का वीडियो चा, ट्रक चालक द्वारा बनाया गया था। खबर सामने आने के बाद आसपास के इलाकों में चर्चा का विषय बना हुआ है। इस मामले में थाना अध्यक्ष प्रमोद कुमार सिंह ने बताया कि इस मामले में 150/23 में प्राथमिकी दर्ज कर कार्रवाई की जा रही है। हालांकि ये कार्रवाई सिर्फ कहने तक ही सीमित रह जाएगी कि कार्रवाई होगी भी, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन जिस तरह से सिवान में कभी अधिकारी बनकर ट्रक को लूट लिया जा रहा है तो कभी थाने से गाड़ी को गायब कर दी जा रही है, इससे पुलिसिया कार्रवाई पर सवाल खड़े हो रहे हैं।